खुद को राजा कहलवाती थी ये रानी कांपते थे नाम से लोग। दुनिया भर में पुरुष को ही हमेशा राजा बनने के योग्य माना जाता रहा है, लेकिन एक रानी ने इस परंपरा को चुनौती दी थी और खुद को राजा कहलवाना शुरू किया था। मिस्र की रानी हैतशेप्सु के बारे में आपने शायद ही सुना होगा, क्योंकि बाद में राजाओं ने उनका नाम ही इतिहास के पन्नों से मिटाने की कोशिश की है। आज हम आपको मिस्र की पहली महिला फोरो राजा हैतशेप्सु की कहानी बताएंगे, जिनके खिलाफ खुद उनका बेटा भी हो गया था। हैतशेप्सु मिस्र के राजा थटमोसाई की बेटी थीं, जिनकी शादी अपने ही सौतेले भाई थटमोस्टू से हुई थी, जो पिता की मौत के बाद राजा बना था। थटमोस्टू की भी जल्दी ही मौत हो गई, जिसके बाद उसका बेटा थटमोस थ्री छोटी सी उम्र में गद्दी पर बैठा और राज चलाने का मौका हैतशेप्स को मिल गया। हैतशेप्सु ने इसका लाभ उठाकर 1473 बीसी में हजारों साल पुरानी परंपरा तोड़कर महिला होने के बावजूद खुद को मिस्र का फोरो घोषित कर दिया। हैतशेप्सु के फोरो की उपाधि लेने से तहलका मच गया। कुछ लोगों ने विरोध किया, जिसे उन्होंने शाही परिवार की वारिस होने के नाम खारिज कर दिया। हैतशेप्सु ने खुद को रानी के बजाय फोरो ही कहलवाना शुरू किया और विरोध करने वालों को कड़ी सजाएं दी, जिससे उनके नाम से भी लोग कांपते थे। हैतशेप्सु खुद को राजा ही नहीं कहलवाती थी, बल्कि उन्होंने अपने चित्रों में और मूर्तियों में भी खुद को दाढ़ी वाले बॉडीबिल्डर पुरुष की तरह दिखाने की कोशिश की। हैतशेप्सु का शासन 22 साल तक रहा, जिसे मिस्र की तरक्की का दौर माना जाता है। इस दौरान मिस्र बड़े पैमाने पर निर्माण कार्य हुए। फुरो के तौर पर हैतशेप्सु के निर्णयों से मिस्र का व्यापार पूरी दुनिया में फैल गया और प्रजा संपन्न हुई, इसलिए उनके खिलाफ विद्रोह नहीं हुआ। हैतशेप्सु की महत्वाकांक्षी निर्माण योजना दीर अल बहरी में विशाल मंदिर माना जाता है, जिसे आज भी मिस्र के अजूबों में से एक गिना जाता है। हैतशेप्सु की मौत महज 40 साल की उम्र में एक हजार चार सौ अट्ठावन बीसी में हो गई। इसके बाद उनके सौतेले बेटे थटमोस थ्री के हाथ में सत्ता आई। थटमोस थ्री ने हैतशेप्सु का नाम मिस्र के इतिहास से मिटाने की कोशिश की। उसने उनकी मूर्तियों के साथ ही उनके बनवाए स्मारक भी तुड़वा दिए। इतिहासकारों के मुताबिक थटमोस थ्री हैतशेप्सु से बेहद नफरत करता था, क्योंकि हैतशेप्सु के कारण ही उसे सत्ता बेहद देरी से मिली थी।